अभी असलम अलेकूम कैसे हो आप सब अभी एकदम ठीक हुना सब और पड़ारा एक्ट Is भेभी टीक हूंगे तो जब पिटारा आफ गं canvas करवाना रहता हो या किसी कोळाओ कर्वाना रहता है खाहत तर टर्के उन लोगों को जो के फिटारा के करीब है या जाहिए जोबता हैना फिल ये अगे कर Dallas अगे कर देदी है चाहिए एकणादनवा लोको हो चाहिए सपोटर हो उसके अब कर देदी ये बोल रहे है हूँ मैं पता नहीं इस तरह की बाते कर रहा है तो फोरा है न तु पहले holडे सीख जा तू बाते तो ऐसे कर रहा है पता नहीं कितने इज़दार लोग है तुम लोग तेरी बीवी को तु खुद छोड़ के आता रहा है तब यह तेरी गहरत कहां चले गई थी तू आया बड़ा बात करने वाला तू आया यहां पर लोगों को तमीज सिखाने वाला तेरे अंदर खुद के अंदर तमीज है तू कैसे बात करता है और यह पहली बार मैंने तेरी जबान नहीं सुनी पहले भी तुने यह इस तरह की वीडियो बहुत सारी बना चुका है तो फावड़े के मों के चपड़ गंजू गेंडे काले बैगन पहले अपनी उकाद देख समझ आया औरतों के तुकड़ों पे पलने वाला बेगैरत ना मर्द किसम का तू आदमी है और तू बैठके औरतों के उपर बात करेंगा पूरे देश में एक डॉक्तर लेडी के लिए जो कुछ भी अभी चल रहा है लोग उसके लिए आवाजे उठा रहे हैं लोग उसके लिए बात कर रहे हैं उसके लिए इंसाफ मांग रहे हैं तू खुलाम में आके वीडियो बना के तू वही चीच के लिए लेडीसों को थ्रैट कर रहा है कि मैं तुम्हारे साथ में इस तरह का करूंगा तो पहले हैं अपनी उकाद देख जिस तरह से तेरे घर की औरते हैं तेरी लोगों को व्यूज भी चाहिए कौन व्यूज दे रहा है तुम लोगों को क्या कोई मर्दा के व्यूज दे रहा है कौन व्यूज दे रहा है तुमको औरते ही व्यूज दे रही है और हर एक और शलवार पहंती है किसकी शलवार में घुसने की तू बात कर रहे है पहले तो पिक की ये जो पिक आदमी है इसके उपर बात अगर हुई भी है तो इसके खांदान वालों ने बैठके बाते किये उन लोगों ने बैठके वीडियो बनाए इसको जलील किये और इसको गालियां पढ़ी होगी पता नहीं कहां से तो ये आके बात कर रहा है और इसको गुसा आ रहा है कि आप लोगों की वज़े से अपने वही राव्या काणी और वो है ना इतकी आउरत का रितिक रहतन उसको बोल रहा है कि मेरे उपर आप लोगों ने इस तरह से बात किये मुझे गालियां पड़ी तो आप लोग यते निकाल निकाल के लाते हैं जो के तुम्हारे ले थोड़ी तो इन्हें तपीशी से बात कर जो minimize से बात कर जो और से कि यह बीवी के मूपे तेरे बाप के मुझा जाके तू हो तक्चा शुका कुले के बच्चे के बच्चे वो जे तेरी बीवी का इतना बढ़ा भूतात है इसके अफर तूएपर तू एक ज्यूछ तो यह रहती है खास करके तुम लोग जैसे गिरे वे गटर के कीड़े अच्छा गौचू एक बात बता जो तु आपके पिटारा की तारिफों के फूल भांद रहा है कि पिटारा बहुत जादा करती है बहुत करती है कोंचू तेरे लिए भी करती है इबराहिम के लिए कोसर क लिए तो ये सारी बाते तुने पहले क्यों नहीं सोचा जगर पिटारा आज बहुत कर लिए तो पहले भी तो बहुत करती थी इस के लिए पाज जाता मों काला करने के लिए पैसा लेके आना घर में एती फ्रीज वाशिंग मशीन चिमी चूले इतने बारी-बारी मेकप वो सा तो पूरा वायटी धो रहा था क्योंकि गटिया और अधने एक चोटे बच्चे के दूज के डूच के दबे का भाव निकाली उसने दूप्यक गिनी तो पूरा वायटी उसकी अच्छे से दुलाई कर रहा था तो तू आ गया उसके थारीफों के फूल बाहनने के लिए तो वो इतनी अच्छी थी तो बेगेरत काले बेगन तुने शादी क्यों किया ना करता ना अगर इतनी अच्छी थी तो और भई कोसर को शौक नहीं है बाहर जाने का वो मना कर देती है नहीं नहीं मुझे बाहर खाने पर नहीं जाना ना इन ही मुझे मार्के शॉपिंग करने नहीं जाना नहीं मुझे मौल में नहीं जाना वो मना कर देती है ठीक है गोंचुछु कुष्ठा है ना तो वो फौरन मना कर देती है उसको सब कुछ है ना घर में बैटे बैटे चाहिए अच्छा तो यह जो तुम लग फाम-ध। ग विसको सारा कुछ करवाते ही अगर के मुझे सब कुछ घर में चीए मैं तो निकलूँग गी नी मयों को दर्वाजा नहीं कोलना है तो फिर वह ऊपर जाना हो जहां पर पिटारा को नहीं जाना होता है ना लेकर पिर तुम लोग यह बोल देते हैं इसको नहीं जाना है वो घर में ही बैठती है इसको सब घर में ही चाहिए यह तुम लोग है न अपनी convenience के हिसाब से न लोगों को बेवकूब बनाते हो और मैंने कितनी बार बताई हूं यह बात के लोग दोनों मिलके मिया वीवी मिलके इसको धमकी देते है डिवॉस की उसको मुँ बन करके रखते है इसको ब्लैक मिल करते है लेकिन कोई नहीं मानता था आज इस वीडियो में यह अदमी ने अपने मुँ से बोला है कि अगर के कौसर सही से नहीं रही तो उसका रास्ता फिर गाउं होगा तो यहीं से आप लोग देख लो जब यह वाइटी पे शोश कारा के लिए एक लफ़ आके नहीं बोला है लेकिन कोसर के लिए मुद्धिन कोसर के मुझ से कुछ निकल गया कि अपनी हंडवाल को लेके जाओ इस तरह का तो इसने वीडियो बना दिया आज यहां पर बैठके कोसर के खिलाब बोल रहा है और फिर यह लोग बोलते है कि को कोसर अच्छी नहीं है अगर के कोसर में इतना दम होता कोसर पिठारा की तरह जलाद औरत होती ना गोंचु आत तेरी है ना उकात नहीं होती तो यहां पर बैठके कोसर के खिलाब बात करता यहां पर बैठके को धंकी दे रहा है कि अगर तुने नहीं सुनी तो तरह को इसे दी थी और एरा ने लाइब में आके बोली थी कि कोसर ने अपने आपको नुपसान पहुँचानी की कोशिश की और उसने चूरिया तोड़ी इसके हाथ में चूरिया गुज़ गई हलाके कोसर ने आज तलक के कोई वीडियो खुद के लिए नहीं बनाई लेकिन इन लोग न चाते हैं वैसे कोसर नाचती है और उसके पीछे रिजन क्या है डिवास की धमकी निलुक धमकी दे दे के न उसका मूँ बन करके रखे और गोचु तुने क्या बोला कि कोसर को मैंने कहा आप ऐसे नहीं करना वरना आपका सीधा रास्ता गाउं की तरफ होगा इससे ये ब यूए और ईस लोग इतने टैम से दो साल से क्या बोल रहे है कि कोसर नहीं आना चाहती है कोसर को गौँ पी यहां पे रहना है ना गोंचु के साथ रहना है और फिर इन लोग उसको धमकी दे रहे हैं कि गाउं भेज़ देंगे मिंस के इन लोग जो इतने सालों से बोल रहे हैं कोसर को नहीं आना है नहीं आना है तो यह बात भी यहां पर साबित हो गई के कोसर गाउं में लोगों की वज़े से थी पिटारा नहीं आने देती थी उसको अच्छा इतने एक बात और भी बोला कि वह सारा दिन घर में बैट्टी है हेटर वगेरा को देखते रहती है जिसे इसका धिमाग खराब हुआ है अच्छा तो वह पिटारा को नहीं देखती है अगर वह हमें देखती है या जो भी तुम लोगों के खिलाब बोल रहे है तुमारे एक सपोटर उन लोगों को देखती है तो क्या वह पिटारा को नहीं देखती तो इतनी अगर जुलुमगार होती तो पिटारा के यह जो वीडियो आते है जिसमें वह इतना जलील करती एक उसर को तो वह नहीं देखती उससे उसका धिमाग खर इसे चाटने के लिए दूतरी ओरत को तो इस तरह से कर रहा है लानत है तेरे उपर फावड़े मैं सुन रहा है मुझे मैं देखता तो किसी को यह को यह से मुझे का रहा है तो आप बच्यों को टांगे करना चोड़ दें जब आप लोग के वीडियो नहीं बनाते है ना हम को आपके साथ को लेंड रहना है ना कोई आसे बातें होती हैं ना को और तो आप बछया जा करते हैं मेरी दौन को टागेट करते हैं तो एंगा चलाना है और मैंने क्या करना है आप लोगा यहां पर मेरे घर को पकड़ते ही रहेंगे यही दोड़े है ना तू अपनी अगर खुद यह घर में लगा लिया उता ना तो पिटारा तेरे को पकड़ लेती लेकिन वह ना दूसरों की दोड़ों के साथ में दोड रही थी और त तू है ना अपनी उकात में रहें दूसरी बात के तरह को बड़ा बुरा लग गया के बच्चों पर किसी ने बात कर दी और तू बोल रहा है के तुमारे फलंगों पर चड़के कुदूंगा और गंदी गालियां जो तू दे रहे तो यह तरी बापता वो टेम पे कहां मर ग जीन रहा था तब कौंसी कबर में जा के छुपके सो गया था दले तुने वीडियो क्यों नहीं बनाया था कान्टेंट था content बना रहा था तेरे को जब एक बंदे ने बोला कि तेरी बेटी के ओपर बात हो रही है पिछल से मैं इससे बात करता हूं और इसको चुप करवाता हूं इसको बोलता हूं वाइटी पर मता तो तुने क्या बोला कि नहीं नहीं रहने दो वाइटी पर ही होगा जो होगा वाइ शर्म दल्ले बोल रहा है कि इनके घर में गुसूंगा वढ़ जाओंगा देखूंगा नहीं चोटी बैठी हुई एक बड़ी बैठी हुई तो तेरी बैठी हो के अपर वढ़ जा दे तू तेरे जो रिस्तेदार है उन पर वढ़ जा कुत्ते के बच्चे तू दूसरे ऑगतो नहीं है चोटा है के बड़ा है भाई है के जीजा है जैसे वो चाड़ जाती है किसी के भी उपर तुम लोग इस तरह की बाते दूसरों के लिए करोगे जो तुमारे घर में तुमारे खांदान में चलता है उस तरह की बाते तुम लोग दूसरों के लिए करोगे बेगरत नही पहले बोलता है कि मैं देख रहा हूं मैं सुन रहा हूं फिर बोलता नहीं मुझे क्लीपे आती है मैं नहीं देखता अबे तु इतना फारीक तरीन आदमी है ना कि तु बैटके ना एक एक कि लाइवे सुनता है कि वीडियो है ना खोल खोल के देखता है इसलिए ना तेरे को म माएं क्यों बनी हुए कोसर के हक में क्यों बोल रही है इसको भी वही मिर्ची लगी हुए क्योंकि फिटारा ने इसको कुटे की तरह मारी होईगी तो वही मिर्ची इसको लगी हुए लेकिन वह बात तो कर नहीं सकता है तो बच्चों के पर रख रही है नहीं तो बच्चे ल एक्क्रणा कर निगर मांगे है के तू जाकर विडियो बना और इस तरह से बाते कर पूरी स्क्रीप लिखके दिये तब यह आके यहां पर भॉंका है वरना तो इसको आके जवाब देना चीए था एजाज को और अजगर को टेम पे तो यह आया नहीं यह बिल में गुसा हुआ था अब इसको याद आ गया कि मेरे बच्चों के उपर बात हो रही है ज उसकी वजह से और इसने आके वह दिमांड को पूरी किया है रई बात कोसर को यह ले जा के वहाँ पर उससे माफीलन वाक के लाया ना ही उसका कोई गुना था ना उसका कोई कसूर था बस यह पितारा को नहां रहें रहें के पागल्पन के दोरे पड़ते इना तो यह इसी कराब होता है तो यहां पर यह भी तो बात लागू होती है ना कि क्या वो पिटारा के वीडियो नहीं देखती हैंगी दिन रात इसका बैंड कोसर का बैंड उसके साथ में दिन रात गुंते पिरते रहता है दिन रात उसको ले लेके बटकते रहता है और फिर बाद में वहीं पर सोग आथे फिर हार चीज में कोंसर को टोंट करती है बच्चे की सी इतनी चीज को क्याश करुआ दिखा के पुरा-पुरा der Trinity वीडियो बना के कासर को गंदा करी होती है वह सब चीजों से उसका दिमाग नहीं कराबית होगा यह आके बोल रहा है haterों को देखती है तो इसका धिमाग कराब होती है अच्छा यह बाइफ बहुत होती है ना वाइटी पे कर वह इसकी वाइफ है तो फिर तो इतना हग दिया जा रहा है पिटारा के आगे पीछे यह इतना घुमता है तो फिर को भी तो हग मिलना चीए ना जो इतके ओपर तो फिर जरूर बात करेंगे और गोचू बे शरम तो इतना कोई बेगेरत और आदमी है ना तो अपनी शलवार के अंदर है ना नारा है कसके बांदा कर तो इसमें तो फिर तेरे को ही शरम्रानी चीए कि वो दęs लोगो को समाल रहे है तू आदमी जात होके तू क्या कर रहा है गेंडे की तरह घर में लोटते रहता है अगर के तुम लोग घर का काम बराबर से करते मतलब के जुम्मेदारियां उठाते तो क्या ज़रूरत परती फिर उसको काम करने की जितनी भी आयाशियांती करता ना तू पूरा तुम लोगों ने पूरा नहीं किया ना तूने तभी तो फिर वो गंदे काम करने के लिए गई तुम लोग वैसे भी ना बेटी को छोड़ते है ना बीबी को छोड़ते है ना कोई रिस्ते को छोड़ते है पैसे के लिए तुम लोग अपनी बेटीयों को अपनी बीबीयों को यूज करते हैं गंदे काम उन लोगों से करवाते हैं और घर में तुम लोग पैसे लेकर आते हो बखी एक बात की इतनी हसी आई मुझे ये बोल रहा है राभ्या काणी को और पिटारा के रितिक रोशन को के तुम लोगों की वज़े से में गालियां खाया तो भई गालियां तो तेरी बीवी के वज़े से खाया है तुने पिटारा की वज़े से गालियां खाया है उसका गुसा तु कहीं और निकाल रहा है तेरे में इतना दम होता तो पिटारा के लिए बोलता ना उसने आके 27 मिनिट का रियक्शन दी थी इन लोगों की बोलने के वज़े से गालिय जो बात पिटारा को नहीं अच्छी लगी और फिर पिटारा ने तेको भेज दी कि जा इनको भी गंदा कर उतको लग रहा होगा कि तुने फोन करके बोला है कि तेरे को मार पड़ी तेको घर से निकाला गया है ना तो लोगों ने आके सज बता दिया जिसकी वज़े से तेरे क पिटारा को मिर्ची लग गई पिटारा ने भेज दी के जाब इनको भी जलील करके आ तो ये जलील करने वला ना ये खुद नहीं है ये पिटारा है पिटारा ने जलील करवाई है वैसे तो बहुत चाट्टी है वो अपने रिस्तेदारों को जब के किलाब बोलते है ना सज बोलते हैं तो फिर इसको कोई नहीं चीए फिर सारे रिष्टे बूल जाती है वो सच बोले इसको मिर्ची लग गई देखो कैसे बेजी स्क्रीप देखे और एक बात गोचु जो जो भी तुने बोला है ना बैट पे कुदूंगा घर में दौर लगाऊंगा कच्चा सुकाऊं यह सुकर अपने घर के अंदर क्योंकि तुम लोगों के घर में यह सब चलता है और पहले कच्चा पहनना तो सीख जा बिना कच्चे के कर रहा था जो तू दुबई में हैं वो दिख रहे हैं सबको नामर्द तू है समझा तेरे से तेरी बीवी तक के नहीं समलती है घर नही बोलते हैं जो लेट के बच्चे पैदा कर दे मार्द उसको बोलते हैं जो औरत की इज्जत करें अपना घर समाले हां दुनिया में बहुत सारी ओरते हैं जो कंदे से कंदा मिला के आदमी के साथ चल रही है लेकिन वहां पर आदमी भी कर रहे तेरी तरह है न सूर बनके घर लोट नहीं रहे तुम लोगों के पुरे खांदान की तरह जो आदमी घर में लोट ध्र यते और और हौरतें मुझ काले करकरके पैसे ले के आती है और उसमे बड़ी शांत है तुम लोगा याशी भी करते हो और बताते भी हो तू Mir extingu लोगों है ना वो भी अच्छे से समझ में आ रहा है कि दिन भर लाइवे लगा के चार-पांच ओरतें बैठ जाती है जब तलक लोग तुम लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे थे तुमारे उपर परदे डाल रहे थे तब तलक के तो लोग बड़े अच्छे थे उनके नाम ले-ले के उन अच्छी तारीपे करो परदे डालो तो तुमारे लिए सब कुछ अच्छा है याइसे ही नमक राम है ना तुम लोग थे हो और हमेशा रहोगे और जो तुम पिटारा की इतनी चार्ट रहे पिटारा तेरे को रखी हुई है ना एक ना एक दिन तुम लोग भी एक दुतरे क इलात मारके निकालोगे जब काम निकल जाएंगा तो और गोचु आके ना माफी मांग इस सब गंदी अरकतों की वज़े से ना जो तुने गंद किया है ना इसके लिए माफी मांग व्यूस के लिए जितना तुम लोग गिर रहे हो ना उतनी जल्दी तुम लोगों का पत्त विड़ो में लपके